Hello Doston khempur repair YouTube channel Mein aapka bahut bahut swagat hai. दोस्तों आज मेरे पास में है FM radio और आज हम इसको रिपेयर करेंगे। और रिपेयर करने से पहले मैं आपको ये भी बताऊंगा कि radio किस तरह से काम करता है, जिससे कि आप अपने radio को आसानी से रिपेयर कर लें। देखिए मेरे पास जो ये radio repairing के लिए आया है, आप इस radio को देख सकते हैं, किंगस्टोन नाम से ये radio है और ये पांच बैंड radio है। अगर मैं आपको इस तरफ से दिखाऊं तो यहाँ पर जो ये इसमें बैंड है वो टोटल पाँच हैं, ठीक है। पहला बैंड मीडियम वेव का होता है, दूसरा शॉर्ट वेव, फिर fm, उसके बाद टीवी वन और टीवी टू, ठीक है। कुछ इस तरह से ये पांच बैंड radio है। इसके साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं रिमूवेबल जो बैटरी आती है उसको भी आप इसमें लगा सकते हैं। तीन जो सेल आते हैं डेढ़ डेढ़ वोल्ट के, ठीक है। और इसके साथ रिचार्जेबल भी है, यहाँ पर इसमें सॉकेट दिया हुआ है चार्जिंग के लिए। चार इंच का स्पीकर है, वॉल्यूम है और यहाँ पर ये ट्यूनिंग टोन है, जिससे कि आप इसको ट्यून करके radio स्टेशन होते हैं उसको आप इसकी मदद से सेट कर सकते हैं। लेकिन ये भी अभी काम नहीं कर रहा है। वॉल्यूम की बात करूँ तो इसमें कोई साउंड नहीं है। और यहाँ पर इसमें एक एलईडी भी लगी होती है, जब आपका चैनल कनेक्ट हो जाता है तब ये एलईडी ग्लो करती है, जिससे आपको पता चलता है कि आपका चैनल जो है वो मिल गया है। तो चलिए इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि इस radio में क्या प्रॉब्लम है। अगर हम इस radio की बात करें दोस्तों तो कुछ इस तरह का radio है ये। और अगर इस साइड की बात करें तो देखिए यहाँ पर एंटीना लगाने का है जो कि इसमें टूटा हुआ है, आप देख सकते हैं टूटा हुआ है एंटीना। यहाँ पर जो है एक बैटरी लगी है, ठीक है, वो ही अपनी 3.7 वोल्ट वाली जो बैटरी होती है 4 वोल्ट की, वो बैटरी लगी है, लिथियम आयन बैटरी, और शायद ऑटो कट वाली बैटरी है, हाँ ऑटो कट वाली है। और यहाँ पर एक डायोड भी लगा है I N चार हज़ार सात, ठीक है। ये डायोड लगाना ज़रूरी है, मैं आगे बताऊंगा कि ये क्यों ज़रूरी है। अच्छा चलिए इसके हम कनेक्शन देख लेते हैं किस तरह से हैं। तो देखिए कनेक्शन जो है इसके एंटीने वाली वायर भी टूटी हुई है, और इसके साथ में हम इसकी अगर इस साइड की बैटरी कनेक्शन की बात करें तो ये भी कनेक्शन टूटे हुए हैं, आप देख सकते हैं। स्पीकर की वायर भी टूटी हुई है और दूसरी वायर दूसरी वायर लगी हुई है। अगर वॉल्यूम के कनेक्शन की बात करें तो देखिए इसका जो बोर्ड है देखिए पूरी तरीके से हिल रहा है, ठीक है, पूरी तरीके से हिल रहा है। अगर इसके कनेक्शन की बात करें तो एक आध देखिए वॉल्यूम के भी कनेक्शन आप देख सकते हैं ख़राब हैं। और इसके अंदर भी ये इसकी डोरी है, इसको डोरी बोलते हैं, जिससे कि इसके चैनल जो है वो सेट करे जाते हैं इसको घुमा घुमा कर। तो ये भी फ़िलहाल ख़राब है। मैं यहाँ पर इसका जो ये बोर्ड है इसको मैं खोल लेता हूँ।
देखिए, और ये कैप होता है जो बैंड के ऊपर होता है। कुछ radio में ये जो बैंड होता है इसकी नॉब इतनी बड़ी होती है तब तो ये कैप लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन कुछ radio में क्या होता है कि ये नॉब छोटी होती है तो ये ऊपर से कैप लगा देते हैं। अच्छा, मैं जो इसका बोर्ड है उसको मैंने अलग कर लिया है और बहुत ही ख़राब कंडीशन में है इसका कार्ड। मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ इसमें, पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि ये किस तरीके से काम करता है। तो देखिए, जब हम इस वाले इसके ट्यूनर को घुमाते हैं तो ये पुली घूमती है और पुली जो है घूम करके इसको घुमाती है, ठीक है। इसे चिड़िया बोलते हैं, ठीक है। जब ये घूमती है तो ये चिड़िया जो है ये यहाँ पर गेंग पर टाइट होती है, इसे गेंग बोलते हैं। और ये जो गेंग है ये चैनल को ट्यून करती है, यानी कि सेट करती है। तो जिस चैनल को भी आप सुनना चाहते हैं तो इसको इस तरीके से घुमाया जाता है, ठीक है, हल्के हल्के, मतलब इसका इसका जो एरिया है घूमने का वो ज़्यादा नहीं होता है। मैं फुल आपको दिखाता हूँ। देखिए, यहाँ से शुरुआत होगी और यहाँ पर ये रुक जाएगा, ठीक है। बस टोटल इतना ही इसका स्पेस होता है, इससे ज़्यादा ये नहीं घूम सकती। इसके बाद यहाँ पर ये रुक जाती है, नीचे आकर भी और यहाँ पर ऊपर आकर भी, ठीक है। तो कुछ इस तरह से ये आ, काम करती है। स्पीकर आप देख सकते हैं, चार इंच का स्पीकर है गोल वाला। देखिए दोस्तों, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि जो ये आईसी है इसकी कंडीशन, मतलब आईसी तो ठीक है, लेकिन आप देख सकते हैं कि इस बोर्ड की जो आईसी है वो पहले कभी ख़राब हुई होगी और जब ये आईसी ख़राब हुई होगी तो इसमें दूसरी आईसी को लगाया है। अब आप देख सकते हैं कि जिस भी मैकेनिक भाई ने इस आईसी को लगाया है तो उन्होंने सोल्डरिंग कितनी मोटी मोटी करी है। आप ये गलती ना करें। मैं थोड़ा सा आपको इसको साफ़ करके दिखाता हूँ। अगर आप इस तरीके की गलती करेंगे तो क्या होता है कि ये आगे चल के इसमें लूजिंग होती है और जब इसके पिने और इसके लेग जो हैं वो हिलने लगते हैं, या तो ये प्रिंट को उखेड़ देते हैं या आपस में शॉर्ट हो जाते हैं। तो इस चीज़ का आप थोड़ा सा ध्यान रखें। देखिए कितने मोटे मोटे ये क्या लगाया है, ठीक है। तो ऐसी सोल्डरिंग आप ना करें, इससे थोड़ा सा बचें। और ये बोर्ड जो है ये पहले भी रिपेयर हुआ है। देखिए यहाँ पर कॉयल पे भी आप देख सकते हैं सोल्डरिंग करी गई है, यहाँ पर सोल्डरिंग बैंड पर करी गई है, यानी कि ये रिपेयर पहले भी हुआ है और इसकी आईसी भी चेंज करी हुई है। अगर इस तरफ से हम बात करें तो इस आईसी का नंबर होता है सोलह उन्नीस और हम देखते हैं कि इसमें सोलह उन्नीस है या इसमें कौन सी आईसी है। तो यहाँ पर इसमें सोलह उन्नीस ही लगी है, सी डी सोलह उन्नीस सी पी, ठीक है। तो सोलह उन्नीस आईसी है इसमें ऑडियो के लिए, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि इस radio में सोलह उन्नीस है तो आपके radio में भी सोलह उन्नीस होगी। कुछ radio में आईसी का नंबर चेंज भी होता है, ठीक है। ये कोई ज़रूरी नहीं कि सोलह उन्नीस ही आपके radio में होगी। देखने से तो वॉल्यूम सही लग रहा है, कोई खरखर की आवाज़ इसमें नहीं आ रही है और ये ऑन ऑफ भी इसका काम कर रहा है। लेकिन अब ये तो जब इसके कनेक्शन होंगे तभी पता चलेगा कि ये वॉल्यूम सही है या ख़राब है, क्योंकि कुछ कंडीशन में क्या होता है कि वॉल्यूम ये ऑन ऑफ तो होता है लेकिन साउंड में ना खड़खड़ाहट की आवाज़ आती है, जैसे बादल गरजते हैं उस टाइप की आवाज़ आती है, तो उस कंडीशन में वॉल्यूम ख़राब हो जाता है। अच्छा, ये जो प्रॉब्लम आती है वॉल्यूम में ये सबसे ज़्यादा radio में आती है, ठीक है। अगर आपके पास कोई होम थिएटर है या आपके पास कोई एम्पलीफायर है तो उन उनके जो वॉल्यूम होते हैं उनमें ये प्रॉब्लम नहीं आती है।
इस radio के वॉल्यूम में ज़्यादातर इस तरह की प्रॉब्लम देखी जाती है। अगर आपके radio में इस तरह की प्रॉब्लम अगर कोई आ रही है कि जब आप आवाज़ को कम कर रहे हैं और बादल की तरह गड़गड़ाने की आवाज़ आ रही है, तो आप वॉल्यूम को चेंज कर दें। इस कंडीशन में वॉल्यूम ख़राब होता है और कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। और इसके अलावा दोस्तों कुछ कंडीशन में ऐसा भी होता है कि जब आप स्टेशन मिलाते हैं तो स्टेशन मिलाते समय भी खड़खड़ाहट की आवाज़ आती है, तो उस कंडीशन में आपकी ये चीज़ ख़राब होती है। ठीक है, गैंग, इसको गैंग बोलते हैं, ये चीज़ ख़राब होती है। और इसमें एक चीज़ और भी है कि ये जो इसमें प्रीसेट लगे हैं, इससे भी थोड़ा सा चैनल को आप एडजस्ट करके सेट कर सकते हैं। रहा बैंड का सवाल, तो दोस्तों बैंड अगर ख़राब होता है तो ज़्यादातर बैंड में प्रॉब्लम ये आती है कि या तो बैंड जो है वो चैनल को कनेक्ट ही नहीं करता। जैसे आपने शॉर्ट वेव का है बैंड, ठीक है, इसके बाद जब आप fm पर लगाएंगे तो या तो fm पर लगेगा ही नहीं, और कभी-कभी ऐसा होता है कि fm पर लग जाता है लेकिन fm ही नहीं बजती है, सिर्फ जो साई साई की आवाज़ है वो आती है लेकिन fm बजती ही नहीं है। तो कुछ इस तरह की प्रॉब्लम्स में बैंड की ही प्रॉब्लम होती है, बैंड को आप चेंज कर सकते हैं। और अगर आपकी fm बज रही है या मीडियम वेव बज रहा है, ठीक है, तो उसमें क्या होता है कि जब आप इसको हल्का सा हिलाते हैं, हल्का सा भी अगर हिलाते हैं तो यहाँ पर खड़खड़ की आवाज़ आने लगती है जिस समय पर radio आपका ऑन होगा। अगर खड़खड़ की आवाज़ आती है तो आप समझ सकते हैं कि आपका बैंड ख़राब है, बैंड भी आप चेंज कर सकते हैं। बैंड भी कोई ज़्यादा महंगा नहीं आता है। वैसे तो radio की आईसी बहुत कम, मतलब एक परसेंट भी चांस नहीं होता है कि आईसी ख़राब हो। पता नहीं इस radio की कैसे ख़राब हुई होगी और कस्टमर ने इसे चेंज भी कराया है। असल में radio की आईसी बहुत कम ख़राब होती है क्योंकि ये फोर वोल्ट से ऑपरेट होती है और इसमें ख़राब होने का कोई चांस ही नहीं होता है। फिर भी इस radio की आईसी ख़राब है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आईसी ख़राब होती है तो radio में क्या-क्या प्रॉब्लम आती है। देखिए, या तो radio की आवाज़ जो होती है वो फटी-फटी आने लगती है या फिर बहुत कम आवाज़ हो जाती है, ठीक है। तो इस कंडीशन में आप आईसी को चेंज करके भी देख सकते हैं और आईसी जो है उसको टच करके भी देख सकते हैं। आईसी, आईसी अगर ख़राब होगी radio की तो हीट ज़रूर होगी, ठीक है, क्योंकि radio की आईसी जो है वो इतने वोल्ट तो इसमें आते नहीं है कि आईसी फट जाए, तो आईसी तो radio की फटती नहीं है, लेकिन इसमें बहुत ही हल्की फुल्की प्रॉब्लम आती है जिसकी वजह से क्या होता है आईसी हीट होने लगती है या फिर आवाज़ जो है वो बहुत ही कम हो जाता है। बस इस कंडीशन से आप पता कर सकते हैं कि radio की आईसी ख़राब है। अब दोस्तों ये तो आपने समझ लिया कि radio किस तरीके से वर्क करता है और इसमें क्या-क्या प्रॉब्लम आती हैं और आप इसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं। इस बोर्ड को आप radio के साथ-साथ एम्पलीफायर की तरह कैसे यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि आप इसमें सब कुछ चला सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसमें एक ऑक्स का सॉकेट लगा दें, उसके बाद इससे आप कुछ भी चला सकते हैं। आप इसमें यूएसबी कार्ड लगा सकते हैं। आप चाहें तो इसको अपने एम्पलीफायर, मोबाइल या फिर किसी भी चीज़ से इसको कनेक्ट करके और उसकी साउंड को इस स्पीकर में ले सकते हैं। और जब आप इसको कनेक्ट करेंगे तो कुछ इस तरह से कनेक्ट होता है ये कि आपका वॉल्यूम भी यही काम करेगा, ठीक है। अगर मान लीजिए आपके पास मोबाइल है तो आप इसमें एक ऑक्स का सॉकेट लगाइए और मोबाइल से कनेक्ट कर लीजिए बिना ब्लूटूथ के, और ब्लूटूथ की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, आपके ब्लूटूथ के पैसे ही बच जाएंगे। यानी कि आप इसको बहुत ही कम पैसों में दस बीस रुपये में ही आप इसको मोबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं। तो अगर आप उस पर भी जानना चाहते हैं तो बताएं। रहा इस radio की वायरिंग का सवाल, तो दोस्तों वीडियो बड़ा हो गया है इसलिए हम नेक्स्ट वीडियो में इसकी वायरिंग करेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। Thank you.